गुमार्वी नगर परिशद के तहट मीट मार्केट से गुजरने वाले गंदे नाले में अभी 11 महीने पहले लगाए गई गुमार्वी नगर परिशद के तहट मीट मार्केट से गुजरने वाले इस नाले में कुछ समय पूरव दोनों तरफ दंगे लगाए गए थे पर बुद्वार दिन वा रात को हुई बारिश से ये डंगा गिर गया है जिससे जगतपाल शर्मा का प्लोट वो ओम परकाश के मकान को खत्रा बढ़ गया है बेशक जिस ठेकेदार ने ये डंगे लगाए थे उसने इससे पूरव बी 70 मीटर दोनों तरफ डंगे और बीच में कंक्रीट डाली गई थी जो ठीक है लोगों को दुरगन से निजात दिलवाने के लिए नगर परशित नाले के दोनों तरफ डंगे लगा रही है पर जिस तरफ ही डंगा गिरा हुआ है उस तरफ एक तरफ ही डंगा लगाया गया है और बीच में कंक्रीट भी नहीं डाली गई है जिस से नगर परिशद के अधिकारियों वो प्रतिनिदियों के कारेओं पर प्रशन चिन लग रहा है नगर परिशद के उपाद्यक श्याम शर्मा ने कहा है कि पूरव नगर परिशद के चुने हुए परतिनिधियों ने अगर कारियों को सही तरीके से करवाया होता तो आज कुछ समय बाद ही डंगे गिरने शुरू नहीं होते ये जो डंगे गिर रही हैं इनकी भिवागी जाँच करवाई जाएगी जो दोशी पाया जाएगा उसके विरुद नीमन सार कारेवाही की जाएगी आज हम यहां मीट मार्केट में बजवाड में आये थे और यहां पर जो कल और परस्ट दो दो दिन में बहुत भारी बरसाथ हुई उसके बाद से करटेनी बाल गिर्गी थी जिसकी बाद से थोड़ा जो यहां दो दिने मुकान है उनके लिए खत्रा पैदा हुआ है ही तो आज हए शाहाब हमारे में कि स्थानी आपारषा तरक crypto करने तो समय कोशीच करेंगे और जो भी कॉंट्रेक्टर जिसने विसमें और पिछले पिसले जिसने भी देखरेقتर में यह लगा उसके बाद हम विभागे जांच करेंगे और देखेंगे किसकी कलती से गीरा है और कैसी क्यों सी कॉल्टी से और किस साब से गिरने के कारण हुए हिमाचल प्लस न्यूस के लिए बिलासपूर से बिनौर चड़ागी रिपोर्ट बीती आदों से नाता सहिश ना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए